नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में, जिसमें गेहूं की खेती में लगने वाले पीला रतुआ रोग, जिसे हल्दी रोग भी कहते हैं, उसके बारे में जानकारी दी जाएगी और उसकी रोकथाम कैसे की जाए उसके बारे में जानकारी दी जाएगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे और आने वाली वीडियो अब तक जल्दी से जल्दी पहुंचे, इसके लिए आप एग्री प्रोडक्शन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। तो चलो शुरू करते हैं। कृषि वैज्ञानिकों ने रबी सीजन की मुख्य फसल गेहूं को लेकर किसानों सचेत किया है। किसानों के द्वारा रबी सीजन में मुख्य तौर पर गेहूं की खेती उन्नत किस्मों, उचित खाद व सिंचाई का इंतजाम करके की जा रही है। लेकिन लगातार मौसम परिवर्तन के चलते गेहूं की फसलों में कई तरह के रोग भी आ जाते हैं। गेहूं की फसल में इस बार पीला रतुआ रोग आने की संभावना व्यक्त की गई है। मौजूदा समय में तापमान में गिरावट के चलते गेहूं की फसल में पीला रतुआ रोग रस्ट डिजीज लगने की संभावना है। इसलिए किसान समय रहते सावधानी बरतें और वैज्ञानिक सलाह से इसका नियंत्रण करें। अगर किसान समय पर पीला रतुआ रोग नियंत्रण नहीं कर सके तो गेहूं के उत्पादन में गिरावट आ सकती है। इसलिए किसानों को चाहिए कि वे कृषि वैज्ञानिकों द्वारा सिफारिशों को ध्यान में रखकर फफूंदनाशक का प्रयोग करें, ताकि फसल को भी नुकसान न हो और पैदावार भी अच्छी हो। पीला रतुआ रोग का समय दिसंबर के अंत से मध्य मार्च तक गेहूं की फसल में रतुआ रोग के लक्षण दिखाई देते हैं, जब तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से 15 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। कुछ वर्षों से पूरे उत्तरी भारत में इसका असर दिख रहा है। किसान ऐसे करे पहचान कि कई बार किसान गेहूं की फसल में पीला रतुआ रोग और पोषक तत्वों की कमी के अंतर को नहीं पहचान पाते। ऐसा होने पर बिना वैज्ञानिक सलाह और जांच के दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं। इससे किसानों को आर्थिक नुकसान होने की संभावना बनी रहती है। पीला रतुआ रोग में पत्तों पर पीले या संतरी रंग की धारियां दिखाई देती हैं। जब किसान खेत में जाकर रतुआ रोगग्रस्त पत्तों को अंगुली व अंगूठे के बीच में रगड़ते हैं तो फफूंद के कण अंगुली या अंगूठे में चिपक जाते हैं और हल्दीनुमा दिखाई देते हैं, जबकि पोषक तत्वों की कमी में ऐसा नहीं होता। सभी किसान भाई अपनी गेहूं की फसल में उचित सलाह एवं मार्गदर्शन से ही स्प्रे करें, जिससे कि आर्थिक नुकसान होने से बच जाए। अगर आपको यह वीडियो।